हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आंवला की दरदरी बड़ी टेस्टी चटनी की रेसिपी शेयर करने आई हूँ और पनीर भुजी की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। दोनों को देखिएगा, बहुत ही बिंदास बनती है और बिल्कुल अलग तरीका है। देख लीजिएगा थोड़ा सा। देखिए यहाँ खलबट्टा, छोटे साइज़ का जो खलबट्टा होता है ना अदरक कूटने के लिए, मैं वही ले रही हूँ। और दो आंवला ली हूँ और इसको इतना ही उबाली हूँ जिसमें इसका बीज आसानी से निकल जाए। और ये क्या थोड़ी गर्म है अभी, मैं अभी इसी समय इसको यूज करूँगी। देखिए हल्की सी जब ये गर्म रहती है ना तो बहुत अच्छा से कुटाता है। और दो हरी मिर्च मैं देखिए स्वाद अनुसार आप डाल दीजिएगा, पाँच से छः लहसुन ले लीजिएगा, इसको भी डाल दीजिएगा। और धनिया पत्ती जो है ना काट के देखिए ले रही हूँ आधी मुट्ठी, इसको भी डाल दी इस तरह से। और नमक आप स्वाद अनुसार रखिएगा। अब देखिए नमक डाल देना, एक खलबट्टा में सब कुछ डल गया। अब इसको इसकी कुटाई करनी है इस तरह से, धीरे धीरे इस तरह से कूटेंगे ना, आंवला क्या थोड़ी गर्म है ना तो आराम से बहुत अच्छे से बन पेस्ट जैसा बन जाएगा। और इसको इसी तरह से कूटना है। देखिए इसको ज़्यादा देर नहीं लगता है कूटने में, एक से दो मिनट काफ़ी है। बहुत अच्छा सारा का फ्लेवर एक दूसरे में बहुत अच्छा से आ जाएगा। और इसमें क्या ना बहुत टेस्टी लगता है इस तरह का। और इसमें आधा से एक चम्मच सरसों का तेल डाल दीजिएगा और इसको फिर इस तरह से कूटिएगा। इसको देखिए मेरे को पूरा कूटने में दो से तीन मिनट का बस टाइम लगा है। बहुत अच्छे से दरदरी ये मेरी तैयार हो गई है चटनी। अब बहुत सुंदर लगता है इस तरह का टेस्ट ना, हर चीज़ का फ्लेवर इसमें बहुत सुंदर सा आता है। और क्या पीस जाती है ना तो उसमें उतना आपको फ्लेवर पता नहीं चलेगा, परंतु इसमें हर एक चीज़ का फ्लेवर आपको अच्छा से आएगा और बहुत ही टेस्टी लगती है। और अभी आंवला का सीज़न है, बहुत अच्छे से मिल जाती है। इस तरह से देखिए बनाइएगा और इसे आप चावल के साथ खाइए और खाना भी चाहिए इसे, क्योंकि इसका विटामिन सी इसमें बहुत ज़्यादा होता है, हेल्थ बेनिफिट तो इसमें गजब ही होता है। इस तरह से आप खाइए और इसका आंवला का पूरा मज़ा लीजिए इस सीज़न में। अब मैं आपको दिखाती हूँ पनीर भुजी मैं कैसे बनाती हूँ वो बताऊँगी, आप इसे ज़रूर बनाइएगा प्लीज़। और देखिए अब मैं पन-, पनीर भुजी बनाने के लिए क्या करती हूँ आपको बताती हूँ। देखिए पतीले में एक लीटर मैंने दूध यहाँ पर रख दिया है गर्म होने के लिए। जब ये खौलने लगे ना इस तरह से देखिए उफन रही है ना, अब देखिए क्या करती हूँ। यहाँ पर देखिए इतना सा विनेगर ली हूँ दो चम्मच, और इसमें पूरा पानी डाल दूँगी बाउल में। अब देखिए इतना सा पानी डाल दी हूँ। और जब दूध खौलने लगे ना तब इस तरह से देखिए विनेगर वाला पानी इसमें इस तरह से डाल के और स्पून से हिला दीजिएगा। आँच को देखिए खौलने के बाद मैं कम कर दी हूँ इस तरह से, तो क्या है ना बहुत सॉफ्ट बनती है। और जितना पानी बचा था उसको डाल दी। जब ये ग्रीन पानी दिखने लगे तो बहुत अच्छा से छेना तैयार हो जाता है। देखिए इस तरह से इसी तरह से मैं पनीर भी बनाती हूँ। अब मैं पनीर को क्या टांगती वांगती नहीं हूँ, पर अब आज आपको पनीर भुजी बता रही हूँ, इसमें मुझे पीस की ज़रूरत नहीं है। देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से इसमें पानी बिल्कुल ग्रीन पानी हो गया है। बहुत अच्छे से गैस मैंने पूरी तरह से बंद कर दी हूँ। और ये जो इस तरह का जो छेना अब मैं निकालूंगी ना नेट में तो बहुत अच्छा लगेगा, सॉफ्ट सॉफ्ट, बहुत सुंदर फ्लेवर इसका आएगा। और यहाँ देखिए दो बड़े साइज़ का मैं प्याज ली हूँ और बहुत बारीक नहीं काटी हूँ। इस तरह से देखिए, और थोड़ा सा देखिए आधा से एक शिमला मिर्च ले लीजिएगा और इसको इसी तरह से छोटे छोटे टुकड़े में काट लीजिएगा। अब पाँच से सात में देखिए लहसुन का टुकड़ा ली हूँ, छोटा छोटा, इसको भी बहुत बारीक नहीं, थोड़ा मोटा ही काटी हुई हूँ। और यहाँ कड़ी पत्ता भी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। देखिए इस तरह से बहुत सुंदर सा फ्लेवर आता है। हरी मिर्च एक दो डाल दीजिएगा या जितना अच्छा लगता है, दो से तीन टमाटर आप डाल दीजिएगा। इसको देखिए मैं बहुत बारीक ये सारे सामान ना बहुत बारीक नहीं काटी हूँ। देखिए गैस चूल्हा पे कढ़ाई रख दी हूँ ऐसे गर्म होने के लिए। अब इसमें कुकिंग ऑयल बस दो से तीन चम्मच डालिए या जितना आप तेल खाना पसंद करते हैं, मुझे ज़्यादा तेल पसंद नहीं है। देखिए मैं इसमें कम डाली हुई हूँ, आधा चम्मच जीरा डाल दी। और ये जो प्याज मैं दो ली हुई हूँ ना, इसको देखिए इस तरह से डाल दे रही हूँ। कड़ी पत्ता, तो शिमला मिर्च जो काटी थी और इसको देखिए इस तरह से डाल दी। लहसुन का टुकड़ा छोटा छोटा जो थोड़ा सा हल्का मोटा टाइप का काटी थी वो डाल दी। हरी मिर्च, बस टमाटर को छोड़कर बाकी सब सामान को मैं इस तरह से डाल दी हूँ। और आंच को क्या है ना थोड़ा सा भी अब कम कर देती हूँ, हल्का सा कम कर दूँगी बस, इसको ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, मात्र एक से दो मिनट, इससे ज़्यादा नहीं पकाऊंगी। देखिए इस तरह से इसको चलाइएगा, जलना नहीं चाहिए, इसका फ्लेवर मज़ा नहीं आएगा फिर। देखिए इस तरह से इसको चलाइए बढ़िया से, ज़्यादा टाइम पनीर भुजी में बिल्कुल भी नहीं लगती है, बहुत कम समय में ये तैयार होने वाली रेसिपी है। अब इसमें देखिए नमक आप स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा, जो नमक आप खाती हैं उसे देखिए स्वाद अनुसार मैं इसमें डाल दी हूँ नमक। और नमक डालकर बहुत अच्छे से इसको चला दी। मिर्च पाउडर यहाँ पर देखिए मैं डाल दी हूँ स्वाद अनुसार। इस यहाँ पर आप कश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, ज़्यादा गाढ़ा कलर लाने के लिए मैं तीखा मिर्च ही डाली हुई हूँ पाउडर स्वाद अनुसार। और ये टमाटर था ना तीन, इसको इस तरह से काट के जो रखी थी इसको इस तरह से अभी डाल दी। देखिए मैंने प्याज को बहुत ज़्यादा गला के नहीं पकाया है, इसको हल्का सा बहुत अच्छा सा सुनहरा कलर जब थोड़ा सा था उसी समय मैंने इसमें देखिए डाल दिया सब सामान। अब यहाँ पर चाउमीन मसाला आधा चम्मच डालिएगा, बहुत ही बिंदास टेस्ट इसका होता है। एक क्या है ना, जिसमें भी पड़ जाती है ना उसका टेस्ट निखार देती है।
इस तरह से देखिए मैं इसमें डाल दी हूँ चाउमीन मसाला, चिंग्स का जो आता है वही डाली हुई हूँ और इसको देखिए इस तरह से बढ़िया से चला रही हूँ। इसको भी ज़्यादा देर नहीं लगता। देखिए मैं इसको नेट में डाल कर बढ़िया से ड्रेन कर दी थी, ऊपर से नॉर्मल पानी जो था वो डाल दी। अब मैं ना पनीर जो बनाती हूँ ना इसी तरह से बनाती हूँ, परंतु आज भुजी बना रही हूँ। देखिए कितना अच्छा से सेपरेट हो गई। इसका जो पनीर बनता है ना बहुत ही सॉफ्ट बनता है, टूटती बिखरती बिल्कुल नहीं है। देखिए मैं करछुल से कितना ज़ोर ज़ोर से दबा रही हूँ तब जाके इसको मुझे, क्योंकि तोड़ना है इसे, पनीर तो बनाना नहीं है। तो देखिए इस तरह से मैं इसको तोड़ दूँगी, आराम से टूट जाएगी। तो अभी गर्म है ना तो बहुत अच्छे से काम हो जाएगी और बहुत अच्छा लगता है। मैं तो कभी भी टांग के नहीं रखती हूँ पनीर, हमेशा बस मसाला भूनते भूनते छेना बनाई और उसमें मस्त से इस तरह से बनाती हूँ और तुरंत ही काट लेती हूँ। और देखिए यहाँ पर सोया सॉस जो होता है ना, आधा से एक चम्मच डाल दीजिएगा, इससे भी मस्त इसका जो कलर आता है ना बहुत सुंदर सा आता है और टेस्टी भी होता है। देखिए इस तरह से चला दी। और टमाटो केचप ना आधा से एक चम्मच डाल दीजिएगा, सभी नहीं डालते हैं पर बहुत ही सुंदर टेस्ट आता है इससे और कलर भी बहुत सुंदर दिखता है। देखिए इस तरह से इसको डालकर बहुत अच्छे से चला दी। आंच जो है ना मेरी मीडियम आंच पे है और इसको करने में जो टाइम लगा है ना मात्र तीन मिनट, दो मिनट मैं डाली थी प्याज को भूनने में <clears throat> और उसके बाद इसको देखिए मस्त से भून ली, छेना वगैरह सब डालकर बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसको देखिए प्लेट में मैंने निकाल लिया। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। इसका इस्तेमाल आप बहुत सारी जगहों पर कर सकती हैं और इसे खाने में ना रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत सुंदर इसका टेस्ट होता है। या ब्रेड के ऊपर इसे डाल दीजिए, ऊपर से चीज़ डाल के ग्रिल कर लीजिए या तवा में सेक लीजिए तो भी बहुत सुंदर लगता है। इस तरह से देखिए मैं पनीर भुजी बनाती हूँ, बहुत ही सुंदर टेस्ट आता है इसका। अगर आपको मेरे आंवला की चटनी, दरदरी चटनी और पनीर भुजी की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और मेरे वीडियो को इसी तरह से देखा कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.